Hello students, science power point के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले आवर्त सारणी। आवर्त सारणी को आसान तरीके से हम कैसे याद रख सकते हैं, आज हम इस वीडियो में ये पढ़ने वाले हैं। तो देखो, आवर्त सारणी पहले लिख लो आप, आवर्त सारणी, आवर्त सारणी इंग्लिश में पीरियोडिक, periodic table. तो देखो बच्चों, आवर्त सारणी periodic table, इसको किस तरीके से हम आसान तरीके से इजी वे के अंदर कैसे याद रख सकते हैं। तो देखो, सबसे पहले मैं इसकी आवर्त सारणी का बेसिक आपको बता देना चाहता हूँ। तो इसका जो बेसिक होता है वो किस तरीके से है, देखो सुनना एक बार। हमारे पास जो आवर्त सारणी होती है, लिख लेना, आवर्त सारणी, आवर्त सारणी होती है ये चार ब्लॉक से निर् या आवर्त सारणी जो होती है हमारे पास, इसमें इसका जो निर्माण होता है वो ब्लॉक, ब्लॉक से होता है। ब्लॉक कौन कौन से होंगे? एक ब्लॉक होगा हमारे पास S-Block, एक होता है पी ब्लॉक, एक हमारे पास होगा डी ब्लॉक और एक हमारे पास है एफ ब्लॉक। तो आवर्त जो सारणी होगी उसका जो निर्माण होता है वो इन चार ब्लॉकों से होता है। पहला ब्लॉक हमारे पास S-Block होगा, दूसरा P block, D block, F block. ये चारों ब्लॉक मिलकर के किसका निर्माण करेंगे? आवर्त सारणी का निर्माण के बारे में। इसमें कौन कौन से तत्व आते हैं, उन तत्वों का नाम क्या है, हमें एक बात और, जैसे ही इसको याद तो देखो ठीक है। तो अब चलते हैं यहाँ से S-Block के बारे में। तो देखो, सबसे पहले हम बात करें जो ग्रुप S-Block के जो तत्व हैं इनको रखा गया है ग्रुप, ग्रुप फर्स्ट में और ग्रुप सेकंड में। ग्रुप सेकंड S-Block के जो आवर्त सारणी में जो S-Block है, तो S-Block के तत्वों को किस में रखा गया है? आवर्त सारणी में, ग्रुप नंबर फर्स्ट में और ग्रुप नंबर सेकंड में। जो ग्रुप नंबर जो फर्स्ट वाले जो तत्व है इनको बोला जाता है एल्कली मेटल, एल्कली मेटल। और जबकि ग्रुप नंबर जो सेकंड के वो तत्व हैं इनको बोला जाता है एल्केलाइन, एल्केलाइन अर्थ मेटल।
एक बार फिर से सुनना, एस आवर्त सारणी में जो S-Block के तत्व हैं इनको ग्रुप नंबर फर्स्ट में और ग्रुप नंबर सेकंड में रखा गया है। जो ग्रुप नंबर फर्स्ट के जो एलिमेंट्स हैं उनको बोला जाता है एल्कली मेटल, जबकि जो ग्रुप नंबर सेकंड के जो तत्व हैं इनको बोला जाता है एल्कलाइन अर्थ मेटल। हम जो S-Block आवर्त सारणी में जो S-Block के तत्व हैं इनको याद करने का जो तरीका है वो क्या है, ग्रुप वाइज याद किया जाता है, ग्रुप वाइज याद किया जाता है। याद करने का तरीका क्या होगा, इनको हम यानी कि टॉप टू बॉटम याद करेंगे, टॉप टू बॉटम, ऊपर से नीचे इन तत्वों को याद किया जाता है। तो देखो किस तरीके से हम S-Block के जो ग्रुप नंबर फर्स्ट के तत्वों को और ग्रुप नंबर सेकंड के तत्वों को किस तरीके से हम याद रख सकते हैं। तो सबसे पहले आप तो आप यहाँ लिखना S-Block, इसमें कौन सा पहले क्या लिखेंगे, S-Block में हम बात करें हैं ग्रुप, ग्रुप फर्स्ट में जो तत्व आएंगे, तो देखो जो S-Block है उसमें जो ग्रुप जो फर्स्ट में जो तत्व आते हैं उनको एक ट्रिक के माध्यम से हम याद रखेंगे। उस ट्रिक को आप लिख सकते हैं, यहाँ लिखो ट्रिक। ट्रिक क्या होगी हमारे पास, एक लड़की का नाम आपको याद रखना है, उस लड़की का नाम है हेलेना। उसी हेलेना की, उस लड़की के नाम से हम एक ट्रिक बनाई है। तो देखो क्या है ट्रिक, ट्रिक है ये हेलेना, हेलेना की रब से, रब से फरियाद, हेलेना की रब से फरियाद। ये आपको ट्रिक याद रखना है S-Block के ग्रुप नंबर फर्स्ट के तत्वों को याद रखने की। इस ट्रिक के माध्यम से आप S-Block के ग्रुप नंबर जो फर्स्ट है उन तत्वों को क्रम वाइज आप याद रख सकते हैं। तो देखो हेलेना के रब से परिवार में क्या हो गया, तो आप लिखो इसमें ऐसे लिख सकते हैं आप, है ली ना की रब से फरियाद। तो देखो यहाँ ये मैंने लिख दिया तत्व जो हमारे पास S-Block के जो ग्रुप नंबर फर्स्ट के तत्व हैं, हेलेना की रब से फरियाद। तो आप ऐसे भी लिख लो हम इनको, देखो जहाँ क्या लिखा है इसको क्या लिखोगे, ली ना की रब से फरियाद। एक बार फिर से सुनना, है ली ना की रब से फरियाद। इस प्रकार से इन तत्वों का अपन याद रख सकते हैं। अब देखो इस एच को क्या बोला जाता है, इस एच को बोल सकते हैं अपन, ऐसे आप लिखना एक बार, फिर एक बार एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे फिर आगे चलते हैं। देखो इन तत्वों को कैसे लिखेंगे, आप इस तरीके से लिख सकते हैं, है ली ना की रब से फरियाद, तो ये लिख लिया। तो आप यहाँ लिखना है ली ना की रब से फरियाद, तो ये आपको याद हो जाएगा आसान भाषा में, हेलिना की रब से फरियाद, ये आपकी ट्रिक है। अब देखो इसको क्या बोला जाता है, एच को क्या बोलेंगे, हाइड्रोजन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, हाई हाइड्रोजन, ये भी आपको याद होना चाहिए, ये हाइड्रोजन है। अगला तत्व क्या है, ये है लिथियम, ये लिथियम हो गया। अगला सोडियम, सोडियम, ये पोटेशियम, पोटेशियम। आगे है रूबिडियम, रूबिडियम। अगला सीजियम और ये फ्रांसियम, फ्रांसियम। इस तरीके से देखो S-Block के जो ग्रुप फर्स्ट के जो तत्व हैं, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. इस ट्रिक के माध्यम से हमें, हम इनको आसान तरीके से याद रख सकते हैं। और ये भी आप यहाँ लिख लेना, इन्हीं को क्या बोला जाता है, S-Block के जो ग्रुप फर्स्ट है इनको बोला जाता है एल्कली मेटल। तत्वों को याद कैसे करेंगे, टॉप टू बॉटम, यानी ऊपर से नीचे इनको याद किया जाता है, ग्रुप वाइज इनको याद रखा जाता है, जैसा मैंने आपको पढ़ाया है। तो S-Block के ग्रुप फर्स्ट के तत्व हो गया, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लेना। इसके बाद हम पढ़ेंगे ग्रुप नंबर सेकंड के तत्वों को किस तरीके से याद रखें। तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। आगे चलते हैं ग्रुप सेकंड के, ग्रुप सेकंड पर लिखो यहाँ, देखो S-Block ग्रुप सेकंड। अब देखो S-Block में जो ग्रुप सेकंड में तत्व आते हैं उन तत्वों को क्या बोला जाता है, उनको बोला जाता है एल्केलाइन, एल्केलाइन अर्थ मेटल इनको बोला जाता है। ये आपको याद रखना है। यानी S-Block में जो ग्रुप सेकंड में जो तत्व रखे गए हैं उनको क्या बोलेंगे, एल्केलाइन अर्थ मेटल। अब इनको भी एक याद करने की शानदार ट्रिक है, तो आप लिख लो ट्रिक, ट्रिक लिखना। ट्रिक हमारे पास है, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। यदि आपको ये ट्रिक याद हो जाती है तो जो S-Block के ग्रुप सेकंड जो तत्व हैं वो आसान तरीके से आप याद रख सकते हैं। एक बार ट्रिक को फिर से सुनना, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। तो देखो इसे क्या हो गया, ऐसे लिखो आप, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। देखो बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। इस तरीके से इन तत्वों को आप top to bottom group wise याद रख सकते हैं। अब देखो जो बी ई है इसको क्या बोलेंगे अपन, इसको बोला जाता है बेरिलियम, बेरी बेरिलियम बोला जाता है, बेरिलियम। ये तत्व इसको बोला जाता है मैग्नीशियम, मैग्नीशियम बोला जाता है, मैग्नीशियम हो गया। आगे इस तत्व को बोलेंगे कैल्शियम, कैल्शियम। इसको बोलेंगे स्ट्रॉन्शियम, स्ट्रॉन्शियम। और ये हो गया हमारे पास बेरियम। अगला तत्व है रेडियम। तो इस तरीके से देखा हमने कि जो S-Block के जो S-Block में जो ग्रुप सेकंड के जो तत्व हैं उनको क्या बोलेंगे, एल्कलाइन अर्थ मेटल बोल दिया। ट्रिक क्या होगी इन तत्वों को ग्रुप वाइज याद रखने की सबसे अच्छी ट्रिक क्या है, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। देखो बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, इसको क्या, इस तत्व क्या बोलेंगे, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium. इस प्रकार से दोस्तों हमने देखा कि S-Block के जो तत्व होते हैं उन्हें आसान या आसान तरीके से याद रख सकते हैं। तो दोस्तों यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना। कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।